Hello guys, this is surendra kumar। स्वागत है आपका Avyan IAS academy की अद्भुत प्रश्नोत्तरी कक्षा और mcq के महायुद्ध में। तो जितने भी हमारे कर्मवीर श्रृंखला के धीर वीर और गंभीर योद्धा हैं, आ जाएं क्लास में जल्दी से, फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्वागत है आप सभी का। भानु प्रताप, नीलिमा जी, नम्या शर्मा जी, स्वागत है आप सभी का। और जो भी महारथी अभी नहीं आए हैं थोड़ा आ जाए जल्दी से। क्या मेरी आवाज़ आ रही है आप सबको? आप सुन पा रहे हैं? <clears throat> साधना नमस्ते, गुड इवनिंग। थोड़ा जल्दी आ जाया करो भाई टाइम से। विशाल संजू स्वागत है आपका, गुड इवनिंग। चलो जल्दी आ जाओ थोड़ा और बताएं कैसे आप सब, कैसी चल रही है पढ़ाई लिखाई। कार्तिक स्वागत है दोस्त, अभिनंदन, नमस्कार, सुस्वागतम। चलो जल्दी जल्दी बताते रहें कैसी चल रही है पढ़ाई लिखाई। ज्योति स्वागत है भाई, थोड़ा जल्दी आ जाओ फटाफट से सारे बच्चे। पढ़ाई लिखाई हो रही है, पढ़ाई करते रहें। सुमित नमस्ते, थोड़ा जल्दी आ जाया करो भाई, बड़ा <clears throat> समय ले लेते हैं आप। गुड इवनिंग अंजलि, चलिए थोड़ा जल्दी आ जाया करो भाई। पढ़ाई लिखाई का बताओ कैसे चल रहा है, और इस बार कौन-कौन 100 के पार जा रहा है, 100 पार कौन-कौन जा रहा है ज़रा बताओ। इस बार हमारा जो नारा क्या है, हमारा नारा है इस बार और 100 के पार, है ना, ये हमारा नारा है इस बार। तो ज़रा बताओ कौन-कौन 100 के पार जा रहा है? सारे 100 के पार जा रहे हैं ना इस बार? चलो सबके सब जो है इस बार 100 के पार जाना है सबको। ओके नमस्ते जी तानिया जी, सक्सेना साहब नमस्ते, गुड इवनिंग। चलो तो आप जितने भी महारथी आ गए हैं, हम बिना देरी के हमारी क्लास को हम स्टार्ट कर देते हैं। अरे वाह क्या बात है, अंजलि का फीवर 100 के पार, 100 के पार होना ही चाहिए और ये 110 के आसपास हो जाए बस, उसके बाद अंजलि दुनिया के पार। <laughs> सब जो है मोह माया से मुक्ति मिल जाएगी ना। चलिए मैं श्री स्वागत है भाई आपका, डॉक्टर साहब अभिनंदन। चलो अब एक बार फिर से आपको सभी को नमस्ते, गुड इवनिंग सभी साथियों को, सभी मित्रों को और सभी विद्यार्थी तो क्या ही कहूँ, आप तो पिताश्री हैं, आप तो खुद ही इतने महान व्यक्तित्व हैं, तो क्या ही इसमें कह सकते हैं। फिलहाल सबका स्वागत है, हम स्टार्ट कर देते हैं क्लास को। जितने भी महारथी आ गए हैं, आपसे एक अनुरोध कि आप जैसे ही आते हैं आप दो चार लोगों के साथ में वीडियो लाइक और शेयर कर दिया करो, ताकि अच्छी चीज़ें बाकी लोगों तक भी पहुँचे, क्योंकि ये सारी जो क्वेश्चंस हैं ना बड़े वैल्यूएबल क्वेश्चंस हैं, बहुत मेहनत लगती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें तो ज़्यादा अच्छा है ना। तो ये होना चाहिए बेसिकली, अच्छी चीज़ को फैलाना चाहिए और जो बेकार चीज़ें उनको क्या करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए। ओके, चलिए हम स्टार्ट कर देते हैं बिना देरी के हमारी क्लास को। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, बताएं क्या आंसर होगा। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन है, आप उनके बारे में बता दीजिए। I hope आप सारे बच्चे बहुत अच्छे से जानते होंगे, फिर भी एक बारी रिवीजन के तौर पे हम लोग इनको पढ़ लेते हैं। बताएं जल्दी से। महावीर स्वामी, ऋषभदेव, पार्श्वनाथ और सिद्धार्थ। comment कीजिए क्या आंसर होगा। Who was the first Tirthankara of Jainism? Good evening Prachi, very good evening. चलिए जल्दी जल्दी जवाब दीजिए क्या आंसर है। <clears throat> comment कीजिए, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए क्या सही जवाब है। अरे वाह, शाबाश, वेरी गुड। चलिए देखिए, जब आपसे कोई पूछेगा भाई तीर्थंकर का मतलब क्या होता है, तीर्थंकर किसको कहते हैं, है ना, तो तीर्थंकर का मतलब क्या होता है, जो जो जन्म और मृत्यु के फंदे से, जन्म और मृत्यु के चक्र से छूट गया है, जिसने जन्म और मृत्यु के चक्र को पार कर लिया है, राइट, ऐसा व्यक्ति। और वो उसने क्या किया है, यहाँ से भूलोक से लेकर के मोक्ष तक की यात्रा क्या कर ली है, स्टार्ट कर ली है, पूरी कर ली है। उसी व्यक्ति को क्या कहा जाता है, ऐसे महापुरुषों को, ठीक है कि नहीं, क्या कहा जाता है, तीर्थंकर कहा जाता है, ठीक है कि नहीं है। तो यहाँ पे जब हम बात करेंगे jainism के बारे में, तो jainism जो है बेसिकली क्रोनोलॉजी के हिसाब से क्या है, सबसे पुराना धर्म माना जाता है, ठीक है, ओल्डेस्ट रिलीजन माना जाता है। यहाँ पे जब हम बात करेंगे तो jainism में क्या है, चौबीस तीर्थंकर हुए, चौबीस तीर्थंकर हुए, जिसमें पहले जो है उनका नाम क्या है, ऋषभ देव है। बात समझ में आई। <clears throat> यदि हम बात करेंगे इसके प्रतीक के बारे में, ऋषभ देव के प्रतीक के बारे में, तो इनका जो प्रतीक है वो सांड है। ऐसा कहा जाता है कि इनके सौ बेटे थे, सौ क्या थे इनके बेटे थे, उनमें से एक का नाम बाहुबली था, है ना। तो ये थोड़ा सा याद रखना चाहिए। अंतिम की जब बात करेंगे, अंतिम तीर्थंकर की, तो वो कौन है, उनका नाम है महावीर स्वामी। तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन है वैसे तो देने के लिए इसके बारे में, लेकिन आपको मेन मेन बातें पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर सेकंड, बताएं क्या आंसर होगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सेकंड का जवाब दीजिए, क्या आंसर होगा।
महावीर स्वामी के दार्शनिक दृष्टिकोण से संबंधित कथनों में से असत्य कथन बताना आपको, इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा बताइए प्लीज। महावीर स्वामी ने तपस्या और उपवास पे सबसे ज्यादा बल दिया। महावीर आत्मा की अमरता में विश्वास नहीं करते थे। महावीर ने उपदेश अर्ध मागधी भाषा में दिए और सभी कथन सत्य हैं। क्या आंसर होगा बताइए जल्दी से। असत्य कथन को फाइंड आउट करना है। मनीष जी स्वागत है, गुड इवनिंग, नमस्कारम, वड़क्कम। मनोज नहीं है आज। चलो जल्दी आंसर करें सभी, कृपया आंसर करते रहें और आगे बढ़ते रहें। <clears throat> तरक्की, प्रगति, जल्दी जल्दी आंसर करें। खैर क्वेश्चन नंबर आपको देना है, जवाब देना है भाई। क्वेश्चन नंबर सेकंड का सही जवाब देना है, ध्यान से सोच विचार करके जवाब देना है और थोड़ा तीव्रता दिखाएं, क्विकनेस दिखाएं। शाबाश, वेरी गुड, नाइस। <clears throat> जे हुई ना बात। चलिए भाई, ज़्यादातर बालकों के जो जवाब हैं वो आ, <clears throat> नमस्ते काजल, स्वागत है आपका। चलिए तो अब जिन जिन बालकों ने जवाब दे दिए हैं, किसी का भी सही नहीं है आंसर ना, किसी का भी सही नहीं है। अब देख लो आप, एक का एक बालक का आंसर सही है। Good one, nice doctor, you are right. चलिए देखिए, जब हम बात करेंगे किसके बारे में, मैं आपको ऐसे ही बता देता हूं, कितनी बारी हमने बताया है, डिस्कस किया अच्छे से। यहाँ पे जब हम महावीर जी के बारे में बात करेंगे, महावीर मतलब जैन धर्म के बारे में बात करेंगे, तो जैन धर्म की शिक्षाओं की क्या बात करेंगे। देखो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, देखो jainism जो है वो वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ईश्वर को नहीं मानते, ईश्वर में विश्वास नहीं करते, याद रखना है आपको। जैन क्या नहीं मानते, ईश्वर नहीं मानते। दूसरी बात, यहाँ पे जैन आत्मा को मानते हैं, सोल की सत्ता में भरोसा करते हैं, याद रखना है। वर्ण व्यवस्था को जैन मानते हैं, जाति व्यवस्था को जैन नहीं मानते। सबसे ज्यादा वो किस पे ध्यान रखते हैं, ध्यान रखना है आपको, अहिंसा का कठोरता से पालन करते हैं jainism में, अहिंसा का बहुत ही कठोरता से। काया क्लेश पे सबसे ज्यादा बल दिया गया है किसमें? jainism में। याद रखना है आपको, सूक्ष्मता से वो क्या करते हैं काया क्लेश पे, यानी कि शरीर को कष्ट देना, बॉडी को क्या देना, कष्ट देना, ये काया क्लेश पे सबसे ज्यादा क्या करते हैं, काम करते हैं, यानी कि उस पे भरोसा करते हैं, उस पे जोर देते हैं। अब सुने ध्यान से, सवाल था महावीर स्वामी के दार्शनिक दृष्टिकोण से संबंधित कथनों में असत्य बताना है। तो तपस्या और उपवास तो मेन है jainism के अंदर, सबसे ज्यादा फोकस दिया गया है तपस्या पे और उपवास पे। उपवास को सबसे महाव्रत बताया गया है, उपवास को सबसे महाव्रत बताया गया है। सबसे जितने भी व्रत होते हैं उनमें सबसे श्रेष्ठ व्रत कौन सा होता है, वो है उपवास, फास्टिंग। ये वेरी इंपॉर्टेंट है। फास्टिंग से आप में प्योरिटी आती है, सात्विकरण आता है, ठीक है कि नहीं, आपकी जो आत्मा है वो शुद्ध हो जाती है फास्टिंग से। याद रखना है आपको। महावीर यहाँ पे जब हम बात करेंगे तो वो अमरता में विश्वास नहीं करते, वो गलत है। यानी कि यहाँ पे वो अमरता में विश्वास रखते हैं, आत्मा नहीं मरती है, सोल में, आत्मा में याद रखना है। भरोसा करने का मतलब क्या होता है, आत्मा कैसी है, अमर। आत्मा कैसी है, अमर, आत्मा मरती नहीं है jainism के हिसाब से, बात रखना आपको याद। और यहाँ पे इनके उपदेशों की जब हम बात करेंगे तो क्या है, वो अर्धमागधी भाषा में। वैसे तो jainism की जब हम बात करेंगे तो उसकी जो भाषा है वो है प्राकृत, ठीक है कि नहीं है, प्राकृत भाषा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब हम बात करेंगे महावीर स्वामी के दार्शनिक विचारों के बारे में तो वो अर्धमागधी भाषा में क्या है, विस्तारित किए गए हैं, उनको बताया गया है, सिखाया गया है। तो राइट आंसर है इसका बी, जिन जिन बच्चों ने जवाब दिया है, ठीक है कि नहीं, ये गलत स्टेटमेंट है। आगे बढ़ते हैं next question, question number three का क्या आंसर होगा, जल्दी बताएं, जल्दी बताइए, जल्दी जी। ऐसे ही होता है, आपको तो देखना ही पड़ेगा ना मनीष जी, बिना देखे क्यों आंसर दे रहे हैं। देखो ईश्वर ने क्या है आपको दो दो दी हुई हैं तो उनका इस्तेमाल करिए, है ना। मैं ये आईज की बात कर रहा हूँ भाई, है ना, E Y E, E Y E, है ना, ये आईज है भाई, है ना, दो आईज ऐसे। चलो आंसर करो अब, क्या सही जवाब होगा क्वेश्चन नंबर थ्री का। महावीर स्वामी के अनुसार संसार में सुख दुख का प्रमुख कारण क्या है, जरा बताएं। महावीर स्वामी के हिसाब से बताइए, उनके अनुसार सुख दुख का कारण, मेन कारण क्या है सुख दुख का? जल्दी जल्दी बताइए क्या आंसर होगा, comment कीजिए, जवाब दीजिए सभी महारथी।
चलिए सभी मित्रगण, चलिए तो जिन जिन बच्चों ने जवाब दे दिया है, और मजे की बात यह है कि किसी का भी आंसर सही नहीं है। चलिए महावीर स्वामी के हिसाब से जब हम बात करेंगे तो यहाँ पे जो सुख दुख का कारण जो है वो क्या है बेसिकली याद रखना है, स्पेशली वो है अंतःकरण। आपका कंसाइंस क्या है, सुख दुख का कारण है। दुख का मेन कारण क्या है jainism में, वो है तृष्णा, ठीक है कि नहीं है, चाहत, किसी चीज को पाने की इच्छा, लालसा, ठीक है कि नहीं, आप उसको कई बार मोह कह सकते हो, ठीक है कि नहीं। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या है, ध्यान रखें, C is the correct answer. जो कॉन्साइंस है आपका अंतःकरण है बेसिकली, वही सुख दुख का क्या है, कारण है। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? I hope ये आपके क्लियर हो गया होगा, बहुत बार ये बताया जा चुका है आपको, ठीक है कि नहीं है। तृष्णा, तृष्णा क्या है, किसी चीज को पाने की इच्छा। अब यहाँ पे क्या है, आपको आईएएस बनना है, तो आईएएस बनना है तो मन कहता है आईएएस बनूंगा, और यहाँ पे फिर क्या होता है, जैसे ही आप आईएएस के बारे में सोचते हैं तो क्या होता है, फिर आपको चार बजे या पाँच बजे उठना होता है, दस से बारह घंटे कम से कम आपको पढ़ाई लिखाई करनी होती है, ठीक है कि नहीं है। डिसिप्लिन लाइफ स्टाइल आपका होता है, बहुत ज़्यादा खा नहीं सकते, ठीक है कि नहीं है, कहीं पे भी कभी भी आने जाने की परमिशन आपको होती नहीं है। तो बहुत ही कंट्रोल्ड लाइफ जो है, बहुत ही डिसिप्लिन लाइफ आपको स्पेंड करनी होती है। बहुत ज़्यादा आलतू फालतू की बात नहीं कर सकते अपने यार दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से। रिश्तेदार आते हैं तो उनसे पूछते हैं जरा बताओ भाई आर्टिकल 355 क्या है, है कि नहीं, मणिपुर में क्या चल रहा है, समाज के बारे में आपके विचार क्या हैं। तो ज़्यादातर क्या होती है, इसी तरह की बातचीत होती है, ठीक है कि नहीं। सामने वाला क्या हो जाता है, दुखी हो जाता है कि भाई रहने ही दे, है ना, हमसे ना हो पाएगा। तो इसलिए क्या है यहाँ पे याद रखना है, क्योंकि आपकी चाहत क्या है, बड़ी है, ठीक है कि नहीं है, आपको कुछ बड़ा चाहिए, इसलिए क्या है आपको डिसिप्लिन आए, तो वो दुख का कारण है। लेकिन जिस दिन आईएएस बन गए उस, उस दिन आपके मजे ही मजे हैं, लेकिन उसके बाद में फिर आपको रात दिन काम करना पड़ता है। आपके पास में दर्जनों गाड़ियां होती हैं, बड़ा बंगला होता है आपके पास में, कम से कम 25 से 30 लाख रुपए के आसपास की कॉस्ट होती है। अगर सरकार अगर मान लेते हैं उसे प्राइवेट अगर दे दे, किराए पे दे दे, तो उस बंगले की कॉस्ट क्या होती है हर महीने मान के चलिए वो कितनी होती है, 20 से 25 और 30 लाख के आसपास होती है। आपके पास में सब कुछ अवेलेबल होता है, बट समस्या ये कि आप कहीं पे भी आ जा नहीं सकते, अपनी मर्जी से काम नहीं कर सकते। बात समझ में आई? तो ये सारी की सारी क्या है, अब आप आईएएस तो बन गए, लेकिन अब क्या करें बताओ, एक महीने की छुट्टी पे नहीं जा सकते आप, है कि नहीं। तो ये थोड़ी समस्याएं हैं, तकलीफ तो है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, राइट आंसर आपका सी। चलते हैं आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, बताइए क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार का सही जवाब बताओ।
अरे वाह, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत अच्छी स, स, जो है खबर सुनाई है आपने सुमित जी। बताइए अगले सवाल का जवाब। महावीर स्वामी ने तपस्या का सबसे सरल साधन किसे माना है? comment कीजिए। स्वाध्याय, ध्यान, नम्रता और उपवास। जल्दी बताइए, तपस्या का सबसे सरल साधन क्या है? अगर आप कोई तप करना चाहता है, तपस्या करना चाहता है, तो सामान्य जो है क्या हो सकता है, बहुत ही सरल उपाय क्या है? What has been considered by the Mahavira to be the easiest means of the penance? तपस्या का सामान्य मुझे बता दीजिए साधन कौन सा है। comment कीजिए जल्दी, क्या आंसर होगा। सभी कर्मवीर जल्दी जल्दी आंसर करें। हे कर्मवीरों, कर्म के पथ पे आगे बढ़ते रहो, दृढ़ प्रतिज्ञ होकर के। चलो भाई, जिन जिन बच्चों ने जवाब दे दिया है बहुत ही बढ़िया है, शाबाश, nice, good one, good one. चलिए भाई, ज्यादातर बच्चों का जो जवाब है वो क्या है, आ, वैसे तो गलत है, कुछ का सही है। चलिए राइट आंसर है, अभी तो बताया था फास्टिंग। तपस्या का सबसे आसान, सबसे सरल जो उपाय ध्यान रखना है आपको महावीर स्वामी जी के हिसाब से, वो क्या है? उपवास, फास्टिंग सबसे क्या है, आसान उपाय है। बात समझ में आई? ये क्या है, ध्यान रखना, ये आसान उपाय है। यहाँ पे आपको क्या है, बहुत ज्यादा कोई एफर्ट नहीं लगाना है, तो आपको बस खाना बंद कर देना है, ठीक है कि नहीं, पीना बंद कर देना है, बस यही क्या है सबसे सरल उपाय तपस्या करने का, और ये सबसे इजीएस्ट तरीका है भाई, ठीक है कि नहीं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? अब बेटा अगर आप, अगर आप मानसी हैं, ठीक है कि नहीं, तो आपके लिए बहुत मुश्किल काम है, बात समझ में आई? तो ये बहुत मुश्किल काम है अगर आप मानसी हैं तो, तो क्या कर सकते हैं आप, है ना, खाना तो वो मेरे से पूछो, आप, आप मेरे से पूछो और उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि मुझे, अ, बहुत दो तीन, दो तीन दिन हो जाते हैं जो है, अ, कई बारी ऐसा होता है कि रोटियों के दर्शन नहीं होते हैं ना। सो अरे नहीं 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 नहीं, ये बहुत आसान उपाय है, आप फास्ट नहीं करते ना इसलिए आपको पता नहीं है। बहुत आसान है, भूख, भूख नहीं लगती है भाई, बिल्कुल नहीं लगती है ना। राइट आंसर फास्टिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर <coughs> चलिए जल्दी आंसर बताओ।
अगले सवाल का जवाब दीजिए, क्या आंसर होगा? बोलिए भाई। जैन धर्म के मतानुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, क्या आंसर होगा? जल्दी जल्दी बताइए। <coughs> सृष्टि जीव और अजीव से निर्मित होती है, जीव चेतन है जबकि अजीव अचेतन है। देखिए, इस इस दुनिया में ना दो प्रकार के लोग होते हैं। एक जो है वो जीने के लिए खाते हैं, है ना, जीने के लिए जो खाते हैं उनके नाम आपको पता चल गया होगा, और एक होता है जो कि खाने के लिए जीने हो जीते हैं ना। तो भाई ये ऐसा ही होता है भाई, मानसी क्या कर सकते हैं। कुछ लोग जो है ओबियसली बात है, ईश्वर ने दिया है तो खूब खाओ पियो, क्या दिक्कत है इसमें, कौन सी बड़ी बात है। वजन बढ़ता है तो बढ़े, अपना कौन सी तकलीफ आ रही है कि नहीं, कोई कोई समस्या नहीं है, है कि नहीं। चलिए जल्दी जल्दी आंसर करिए, क्या आंसर होगा। चलिए, जैसे गांव वगैरह में क्या होता है, अलग अलग लोगों ने कहा है, <laughs> अरे हद है भाई, मैंने तो ऐसे कुछ कहा ही नहीं है <laughs> ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया है। मैं बस आपको ये बता रहा हूं, राम नाम मिश्री, गोपाल नाम खीर और हरि को नाम सबसे बढ़िया और घोर घोर पी, ऐसे बोलते हैं। चलिए, नहीं, एक एक कहावत ऐसे कही जाती है, राम नाम लड्डू, गोपाल नाम खीर और हरि के नाम मिश्री, तो घोर घोर पी, ऐसे बोला जाता है। अरे चलो आंसर करो, तुम लोग कहाँ चले गए, आंसर करो जल्दी जल्दी से। क्वेश्चन नंबर पांच का सही जवाब दीजिए। What will be right answer of question number fifth? आपको आपको चारबाग को भी क्या है याद रखना है ना, चारबाग के बारे में सुना होगा ना आपने, पढ़ा है, फिलोसॉफी में पढ़ाया होगा, बताया होगा, चारबाग का फिलोसॉफी पढ़ा होगा सबने। चलिए जल्दी जल्दी आंसर करिए, क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर ज्यादातर बच्चों ने दे दिया है।
देखिए यहाँ पे क्या है, जैन धर्म के मतानुसार निम्नलिखित कथनों पे आपको विचार करना है। देखो क्या कह रहा है, सृष्टि जीव और अजीव से निर्मित है, ये स्टेटमेंट एकदम सही है। जीव चेतन है जबकि अजीव कैसा है, अचेतन है, ये भी सही है। जीव और अजीव कर्म से बंधे हुए हैं, ये भी एकदम स्टेटमेंट सही है। और साथ ही साथ कर्म के बंधन को तोड़ना ही क्या होता है, मोक्ष होता है। जो व्यक्ति कर्म के बंधन को क्या कर देता है, तोड़ देता है, यानी कि सीधा मतलब क्या होता है, अब यहाँ पे क्या है, कर्म को पुद्गल कहा जाता है ना, jainism में कर्म को क्या कहा जाता है, पुद्गल कहा जाता है बेसिकली। अब इसको जो कर्म है उसके प्रभाव को रोकने के लिए दो तरीके हैं, एक है आपके पास में संबरा, ठीक है कि नहीं, और दूसरा है आपका निर्जरा। निर्जरा, ठीक है। यहाँ पे क्या है, जो पहले से व्याप्त कर्म होते हैं, जो पहले से कर्मा एंटर कर गया होता है, उसको क्या करना, खत्म करना, उसको क्या कहा जाता है, निर्जरा। और जो आने वाले कर्म है, एंटरिंग जो कर्मा है, जो प्रवेश करने वाले कर्मा है, उनको प्रवेश करने से पहले ही रोक देने की जो अवस्था होती है वो jainism में संभरा कही जाती है। बात समझ में आई? तो अगर मान लेते हैं पहले से व्याप्त कर्मों को अगर खत्म कर दिया जाए और कर्म के प्रभाव को अगर रोक दिया जाए तो इससे क्या होगा, नया कर्म सृजित नहीं होगा और व्यक्ति क्या हो जाएगा, कर्म के बंधन से मुक्त हो जाएगा, वो छूट जाएगा। और जैसे ही कर्म के बंधन से वो मुक्त हो जाएगा उसे मोक्ष मिल जाएगा। और मोक्ष को jainism में कहा जाता है निर्वाण। मोक्ष को jainism में निर्वाण कहा जाता है। याद रखना है, मोक्ष सिर्फ हिंदुज्म में ही है, मोक्ष सिर्फ हिंदुज्म में ही है जो कि मृत्यु के बाद मिलता है, और jainism में इसको निर्वाण कहा जाता है, ये भी मृत्यु के बाद मिलता है। buddhism में जो निर्वाण होता है वो जीते जी मिल सकता है और हर व्यक्ति को मिल सकता है। बात समझ में आई? तो ये ठीक से आपको पता होना चाहिए। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, डी। जिन जिन बच्चों ने क्या किया है, जवाब दिया है, डी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्या आंसर होगा, जल्दी जल्दी बताइए क्या आंसर होगा। गृह त्याग के बाद सिद्धार्थ ने सर्वप्रथम किस गुरु से भेंट की? जल्दी जल्दी comment करके बताएं <clears throat> क्या सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर जल्दी बताइए, क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर जल्दी जल्दी बताएं क्या सही आंसर होगा। गृह त्याग के बाद सिद्धार्थ ने सर्वप्रथम किस गुरु से भेंट की? अलार कलाम, कौंडिन्य, उद्रक और चंदक। comment करके बताएं जल्दी जल्दी से क्या आंसर होगा।
सभी महारथी जल्दी जल्दी से जवाब दीजिए, क्या आंसर होगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही जवाब क्या आंसर होगा? बहुत ही बढ़िया, ज्यादातर बच्चों का क्या है एकदम सही है, सभी का ही आंसर एकदम सही है। You are right, your answer is good. Alar Kalam जो है बेसिकली क्या है, ये पहले गुरु हैं किनके, याद रखना है आपको किनके, वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे सिद्धार्थ जी के। बात समझ में आई? यहाँ पे आप देखेंगे कि सिद्धार्थ जी जिनको क्या कह रहे हैं, बाद में क्या बनते हैं वो, आगे जाकर के क्या बनते हैं, किसी को पता है? यहाँ पे जब हम बात करेंगे आलाराम, आलाम कलार के बारे में, तो ये क्या है, सांख्य जो है फिलोसफी के क्या है, प्रख्यात व्यक्ति हैं, सांख्य दर्शन के क्या हैं, ये फिलोसफर हैं। और याद रखना है ये जो सांख्य दर्शन है बेसिकली ये कैसा है, एज सच इसको क्या माना जाता है, नॉन वैदिक माना जाता है। बात समझ में आई? नॉन वैदिक। हमने आपको क्या है, हमने आपको jainism के बारे में बताया, ठीक है कि नहीं, buddhism के बारे में बताया, ठीक है कि नहीं, और एक हमने आपको चारवाक के बारे में बताया, और एक और सांख्य, ये क्या है, एक ही कैटेगरी के अंदर है। बात समझ में आई? तो ये है तो हिंदू फिलोसफी का स्कूल, लेकिन ये किसके नज़दीक है, जैन के, बुद्ध के और चारवाक के। ये भी क्या है, ईश्वर को नहीं मानते, ये भी ईश्वर को नहीं मानते, ये भी ईश्वर को नहीं मानते, और सांख्य वाले भी ईश्वर को नहीं मानते। तो आलार कलाम जो है बेसिकली वो सांख्य जो फिलोसफी है, दर्शन है, उसके प्रमुख हैं, उसके क्या हैं, मेंटर हैं। यहाँ पे लगभग छह साल तक क्या है सिद्धार्थ रहते हैं, और छह साल तक जो सिद्धार्थ हैं वो यहाँ पे क्या सीखते हैं, ध्यान सीखते हैं, प्राणायाम सीखते हैं, व्यायाम यहाँ पे वो क्या है सीखते हैं लगभग छह साल तक। और उसके बाद में क्योंकि उनके सवालों के जवाब यहाँ पे नहीं मिलते और उसके बाद में वहाँ से पलायन कर जाते हैं, तो इसलिए याद रखना है आपको आलार कलाम जो साहब हैं वो क्या करते हैं, सिद्धार्थ <clears throat> या बाद में जिनको हम बुद्ध कहेंगे, ठीक है कि नहीं, वो यहाँ पे रहते हैं, ठीक है कि नहीं। सारे बच्चों को ठीक से पता होना चाहिए। और ये बार बार पूछा जाता है सांख्य फिलोसफी किसके नज़दीक है, jainism, buddhism और चारवाक, बार बार पूछा जाता है, इसलिए याद रखना है। क्योंकि यहाँ पे सिद्धार्थ जो है, गौतम बुद्ध जो है बेसिकली वो क्या है, सांख्य दर्शन से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं, वो बहुत ही ज़्यादा उससे क्या थे, इंस्पायर्ड थे, इसलिए वो क्या करते हैं, पहले आलार कलाम के पास जाते हैं। तो ठीक से याद कर लीजिएगा, इसको पूछा जाता है यहाँ से सवाल। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन का जवाब दीजिए, क्या आंसर होगा बताइए। <clears throat> सभी आंसर करिए जल्दी जल्दी, क्या आंसर होगा। धर्मचक्र प्रवर्तन की घटना महात्मा बुद्ध के काल में कहां पे घटित हुई, comment कीजिए <coughs> सही आंसर क्या होगा। वैशाली, बोधगया, सारनाथ और कुशीनगर।
जल्दी जल्दी आंसर करिए, क्या आंसर होगा? <clears throat> Where did the incident of Dharma Chakra Pravartana take place during the time of Mahatma Buddha? Comment कीजिए, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। शाबाश, वेरी गुड। चलिए, जिन जिन बच्चों ने जवाब दे दिया है उनका एकदम सही आंसर है सारनाथ, ठीक है कि नहीं है? जो कहाँ पे है आजकल याद होता आपको, याद होगा यूपी है ना, और यूपी में भी कहाँ पे? इलाहाबाद के पास, ठीक है कि नहीं? तो यहाँ पे ये राइट आंसर है आपका। धर्म चक्र प्रवर्तन का मतलब क्या होता है? जहां पे महात्मा महात्मा बुद्ध ने क्या किया, अपना पहला उपदेश दिया। याद रखना है आपको, धर्म चक्र प्रवर्तन का मतलब क्या होता है? जहां पे महात्मा बुद्ध ने पहला अपना उपदेश दिया, पहला सरमन दिया, उसको धर्म चक्र प्रवर्तन कह रहे हैं। जब हम बात करेंगे, देखो कुछ घटनाएं याद रखनी है आपको। गृह त्याग की घटना, गृह त्याग की घटना ध्यान रखना आपको, ये घटना किस नाम से जानी जाती है, यानी उन्होंने जब अपना घर छोड़ा उस घटना को क्या कहा गया। दूसरा आपको पूछा जाता है जब उनको ज्ञान प्राप्त हुआ तो उस घटना को क्या कहा गया। तीसरा, जब उन्होंने पहला उपदेश दिया उस घटना को क्या कहा गया। और चौथा, जब उन्होंने प्राण त्यागे अपने, जब देह त्यागी उन्होंने, यानी जब मृत्यु प्राप्त हुई उनको, तो उस घटना को क्या कहा गया। तो ये चारों की चारों घटनाएं पूछी जाती हैं, ठीक प्रकार से याद होना चाहिए आपको, पूछा जाता है। जब गृह त्याग की घटना की बात करेंगे तो उसे बोला जाता है महाभिनिष्क्रमण, ठीक है, घर छोड़ना। अब उसके लिए आपको एक सिंबल भी याद रखना पड़ेगा। घर छोड़ने की घटना से संबंधित कुछ जानवर हैं, एनिमल हैं, जो आपको ठीक प्रकार से याद होने चाहिए। तो इससे याद रखना है आपको, जो हॉर्स है, घोड़ा है, वो गृह त्याग की घटना से क्या है, संबंधित है, ठीक है कि नहीं। जब उनको ज्ञान प्राप्त हुआ बेसिकली, तो उस घटना को क्या कहा गया। जब उन्होंने पहला उपदेश दिया, आपने बता ही दिया है धर्मचक्र प्रवर्तन के बारे में, बात समझ में आई। और जब क्या होगा, जब वो देह त्यागेंगे, जब उनकी मृत्यु होगी, तो उसको क्या कहा गया, आप मुझे comment करके बता दीजिएगा। वैसे मैंने आपको बार बार ही बताया हुआ है, दो घटनाएं मैंने आपको अभी बता दी हैं और दो घटनाएं आप मुझे बताएंगे। धर्म चक्र प्रवर्तन यानी कि ये क्या है, पहला उपदेश सरमन, जब घर छोड़ा महावीर निष्क्रमण, ठीक है कि नहीं। एक और चलो मैं आपको बता ही देता हूं, <coughs> जो देह त्याग की घटना है उसको क्या कहा जाता है, उसे महापरिनिर्वाण कहा जाता है। अब एक घटना बता दीजिएगा, जब उनको ज्ञान प्राप्त हुआ तो उसे क्या कहा गया था, comment करके जरूर बताइएगा। नहीं, गलत आंसर है, वो गलत आंसर है, गलत आंसर है।
तो राइट आंसर सारनाथ हो जाएगा। comment करके बताएंगे आप। नो। राम राम भैया जी, स्वागत है आपका। रवि कुमार, साधना गलत आंसर बेटे, comment करके बताएंगे सोच के आप तसल्ली से, लेकिन देखना नहीं है ना। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, जल्दी बताइए क्या आंसर होगा। बौद्ध धर्म के चरम लक्ष्य निर्वाण की प्राप्ति किसके नाश से मिलती है? comment कीजिए क्या आंसर होगा, आंसर कीजिए जल्दी से। बौद्ध धर्म के चरम लक्ष्य निर्वाण की जो प्राप्ति है, comment कीजिए जल्दी से, वो किसके नाश से मिलती है? वासना, त्याग, माया और लोभ। क्या होगा राइट आंसर, जल्दी बताइए। The attainment of the nirvana, the ultimate goal of the Buddhism, is achieved by whose destruction? क्या सही आंसर होगा बताएं, जल्दी जल्दी बताइए क्या आंसर होगा। चलिए जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। ज्यादातर बच्चों का जो जवाब आया है वो ज्यादातर क्या क्या ऑलमोस्ट का गलत है, किसी का आंसर सही नहीं है, गलत आंसर है, गलत। नो, राइट आंसर इज, ध्यान रखना है आपको, lust. Right answer is lust, वासना बोलते हैं आप इसको, ठीक है कि नहीं। डिजायर ऑफ सेक्स जो है, अगर उसको क्या कर देंगे आप, छोड़ देंगे, ठीक है कि नहीं। जो काम की भावना है, बात याद रखना है आपको, वासना, ठीक है कि नहीं है, या <clears throat> काम की जो भावना है, डिजायर ऑफ सेक्स है, अगर इसको खत्म कर देंगे तो क्या मिल जाएगा आपको, निर्वाण की प्राप्ति हो जाएगी। याद रखना है आपको, प्रेम में और वासना में बहुत ही बहुत ही एक, एक कर्टेन के बराबर का क्या है, अंतर है, अंतर है दोनों के अंदर। प्रेम और जो वासना है बेसिकली वो क्या है, दोनों में सिर्फ इतना सा अंतर है यहाँ पे, क्योंकि ये इनमें पता करना बड़ा मुश्किल काम होता है। बात समझ में आई? अगर हम बात करेंगे प्रेम के बारे में तो वो क्या करना चाहता है, प्रेम की जब बात करी जाएगी तो प्रेम में क्या है, सामने वाला जो है आपसे बात करेगा, ठीक है कि नहीं, खिलाएगा पिलाएगा, घुमाएगा फिराएगा आराम से, तो वो आपकी अलग-अलग जो, जो ख्वाहिश है उनका ध्यान रखा जाएगा। लेकिन यहाँ वासना में क्या किया जाता है, यहाँ पे जो भी काम किया जा रहा है वो अल्टीमेट एक ही उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए कहा जा रहा है, क्योंकि दे वांट, uh, सेक्स, इसके अलावा और कुछ नहीं। तो डिजायर ऑफ सेक्स जो है वो क्या है बेसिकली, अगर वो खत्म हो जाए तो वासना खत्म होते ही क्या मिल जाता है, यहाँ पे निर्वाण की प्राप्ति हो जाती है। तो ये याद रखना है आपको। तो लस्ट को छोड़ना, लस्ट को त्यागना ही क्या है, निर्वाण प्राप्ति का एक सीधा साधा मार्ग है। तो राइट आंसर इसका ए है, जो किसी ने नहीं बताया। अगला आप बताएंगे मुझे क्या आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर नाइन का सही जवाब बताइए क्या आंसर होगा। <coughs> comment कीजिए। महात्मा बुद्ध के संदर्भ में कौन सा विकल्प असत्य है, comment कीजिए क्या आंसर होगा। महात्मा बुद्ध पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। बुद्ध के अनुसार पुनर्जन्म आत्मा का नहीं बल्कि अहंकार का होता है। बुद्ध आत्मा की अमरता में विश्वास करते थे। बुद्ध के अनुसार तृष्णा की समाप्ति के साथ ही मनुष्य का निर्वाण भी प्राप्त हो जाता है। क्या आंसर होगा जल्दी बताओ, फटाफट फटाफट बताएं क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही जवाब बताइए। ज्यादातर बच्चों का जवाब फटाफट फटाफट आंसर करो भाई, क्या आंसर होगा जल्दी बताओ। चलिए देखो यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखिए इधर की तरफ और अंतर समझ लीजिए, गलती नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं, एक हम लोग रख रहे हैं हिंदू धर्म है ना, हिंदुज्म। दूसरी तरफ है हमारे यहाँ पे देखेंगे आप jainism, ठीक है कि नहीं। और यहाँ पे उसके बाद में देखेंगे buddhism, और इधर आप देखेंगे, चलो मैं इसको क्या कर देता हूँ, आपको हिंदी में लिख देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा समझ में आ जाए, दिख जाए। गलती नहीं होनी चाहिए, एक भी बच्चा गलती ना करे कैसा भी, और ये बहुत ही ज़रूरी है जानना, ये अंतर जानना, ठीक है। यहाँ पे हम लोग हिंदू धर्म लिख रहे हैं ना, ये हिंदू धर्म हो गया, और उसके बाद में जब हम बात करेंगे तो ये जैन धर्म हो गया है ना, जैन धर्म। और तीसरा धर्म आपके पास में हो गया बुद्ध धर्म। और एक हम लिखेंगे जो भौतिकतावादी धर्म है, जिसके बारे में हमने बताया था आपको चारवाक, ठीक है कि नहीं, अच्छे से पता होना चाहिए। यहाँ पे आपको एक सबसे जो ज्यादा है, अब हम बात करेंगे किसके बारे में, हमने आपसे जो क्वेश्चन पूछा पहला यहाँ पे क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट है, आत्मा, ठीक है कि नहीं है। अगर हम बात करेंगे किसके बारे में, आत्मा के बारे में, तो आत्मा जो हिंदुज्म है वो आत्मा में भरोसा करता है, jainism है वो आत्मा में भरोसा करता है, buddhism आत्मा में भरोसा नहीं करता है और चारवाक भी आत्मा में भरोसा नहीं करता है। जब हम बात करेंगे भाई किसके बारे में, नेक्स्ट हमारा आत्मा के अलावा की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पे बात कर लेते हैं पुनर्जन्म के बारे में, ठीक है कि नहीं। पुनर्जन्म यानी कि पुनर्जन्म का मतलब रीबर्थ, पुनर्जन्म होता है या नहीं होता है। तो हिंदुज्म पुनर्जन्म को क्या है, मानता है, jainism भी पुनर्जन्म को मानता है, buddhism भी पुनर्जन्म को मानता है, लेकिन चारवाक पुनर्जन्म को भी नहीं मानता। जो भौतिकतावादी चिंतक हैं, ठीक है कि नहीं है, जो मेटरलिस्टिक फिलोसोफर्स हैं वो क्या है, वो नहीं मानते हैं पुनर्जन्म को भी। अब यदि हम बात करेंगे वर्ण व्यवस्था के बारे में, ठीक है कि नहीं, तो हिंदू हिंदुज्म जो है वर्ण व्यवस्था को मानता है, jainism वर्ण व्यवस्था को मानता है, buddhism वर्ण व्यवस्था को नहीं मानता है और चारवाक की वर्ण व्यवस्था को नहीं मानता है। यदि हम बात करेंगे जाति व्यवस्था के बारे में तो यहाँ पे हिंदुज्म जाति व्यवस्था, जाति व्यवस्था हिंदुज्म में एकदम गहरी जमी हुई है, कभी खत्म नहीं हो सकती। सब कुछ खत्म हो सकता है लेकिन जाति खत्म नहीं हो सकती है, ठीक है। पूरी ब्रह्मांड भी खत्म हो जाएगा तब भी जो है जाति खत्म नहीं होगी। यहाँ पे ये इतनी गहरी जो है जाति व्यवस्था की जड़ें हिंदुज्म के अंदर हैं। jainism जो है बेसिकली जाति व्यवस्था को नहीं मानता है, buddhism भी जाति व्यवस्था को नहीं मानता है और यहाँ पे चारवाक जो है वो भी जाति व्यवस्था को नहीं मानता है। यदि हम बात करेंगे किसके बारे में, ईश्वर के बारे में, भगवान के बारे में, तो हिंदुज्म ईश्वर को मानता है, <clears throat> jainism ईश्वर को नहीं मानता है, buddhism भी ईश्वर को नहीं मानता है, चारवाक ईश्वर को नहीं मानता है। तो याद रखना है ये कुछ क्या है, मूलभूत अंतर हैं, बेसिक अंतर हैं जो आपको ठीक से पता होना चाहिए। यानी कि चारवाक एक ऐसा व्यक्ति है जो क्या कहता है, यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पीवेत, है ना। जब तक जियो कैसे जियो, सुखपूर्वक जियो। अगर आपको अपनी सुख पूर्ति के लिए अगर ऋण भी करना पड़ता है, कर्जा भी करना पड़ता है तो ले लेना चाहिए, ये इसका कहने का मतलब होता है। भस्मी भूयस्य शरीरस्य, यानी जब ये शरीर कैसा हो जाता है, जल जाता है, भस्मी भू हो जाता है, पूर्णम जन्म कुता, यानी पुनर्जन्म जो है, रिबर्थ है, वो कहाँ पे होता है, किसने देखा, किसी को नहीं पता है। तो ये सीधी सीधी फिलोसफी किसकी, चारवाक की है, तो अच्छे से आपको ये पता होना चाहिए। मतलब ये ज्यादा किस पे, सुख पे क्या है फोकस करता है, सुखवाद पे ज्यादा इसका क्या है, केंद्र है। तो याद रखना है आपको सारे बच्चों को। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगले सवाल का जवाब दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर बताएं क्या आंसर होगा दसवें का। निम्न में कौन सा बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है? comment कीजिए जल्दी क्या आंसर होगा। क्षणिकवाद, प्रत्युत समुत्पादवाद, मध्यम प्रतिपदा और स्यादवाद। comment कीजिए क्या आंसर होगा, जल्दी जल्दी बताएं, फटाफट फटाफट आंसर कीजिए।
<clears throat> आपके जवाब नहीं आ रहे हैं, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। Which of the following is not related to the buddhism? Comment कीजिए। क्षणिकवाद, प्रत्युत समुत्पाद और मध्यम प्रतिपदा और स्यादवाद। comment कीजिए क्या आंसर होगा, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। बेटा नौ का आंसर देख लीजिए। देखिए हमने आपको बताया अभी बुद्ध के, अगर हम बात करेंगे महात्मा बुद्ध के संदर्भ में कौन सा विकल्प असत्य है, तो याद रखना है महात्मा बुद्ध पुनर्जन्म में विश्वास करते थे, ये तो सही है, ठीक है कि नहीं है। बुद्ध के अनुसार पुनर्जन्म आत्मा का नहीं होता, अहंकार का होता है, ये भी एकदम सही है। बुद्ध आत्मा की अमरता में विश्वास करते थे, अभी जस्ट बताया आत्मा को वो मानते ही नहीं है, बात समझ में आई। और बुद्ध के अनुसार तृष्णा की समाप्ति के साथ ही मनुष्य को निर्वाण की प्राप्ति हो जाती है, ये भी सही है। तो याद रखना है बुद्ध क्या नहीं मानते, आत्मा की अमरता, इसको नहीं मानते हैं, याद रखना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। किसका, ये क्वेश्चन नौवे का जवाब था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दस का आंसर क्या होगा बताओ। निम्न में से कौन सा बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है, comment कीजिए क्या आंसर होगा। जल्दी जल्दी आंसर करो, फटाफट फटाफट आंसर करो। <clears throat> Which of the following is not related to buddhism? क्षणिकवाद, प्रत्युत समुत्पाद, वाद, मध्यम प्रतिपदा और स्यादवाद। चलिए जिन जिन बच्चों ने जवाब दिया है डी उनका सही आंसर है। देखिए क्षणिकवाद का मतलब क्या है buddhism के अंदर, याद रखना है आपको, यानी कि ये पूरी जो दुनिया है, पूरा जो यूनिवर्स है वो क्या हो रहा है, क्षण क्षण बदल रहा है, हर पल क्या है बदल रहा है। और एक गाना आया था हर घड़ी बदल रही है, तो ये वहीं से आया है। तो यानी हर जगह पे क्या है ध्यान रखना है, हर चीज पल पल बदल रही है, बस ये क्षणिकवाद का है। तो इसका मतलब क्या होता है, किसी भी व्यक्ति को क्या नहीं करना चाहिए, ज़्यादा घमंड नहीं करना चाहिए, प्राउड नहीं करना चाहिए। अगर किसी के पास संपत्ति आ गई है, किसी के पास में नौकरी लग गई है किसी की, या किसी के पास में कोई बहुत ज़्यादा कोई सुंदर है, बहुत ज़्यादा किसी के पास ताकत आ गई है, तो ज़्यादा दिमाग में रखने की ज़रूरत नहीं है। आज आपके पास है वो कल किसी दूसरे के पास हो सकता है, है ना। मेरा मेरा करते रहते हैं लोग ना, ये मेरा है, ये मेरी है, है ना, you are my true love, और उसके बाद में पता चले कि वो किसी दूसरे की गोदी में जाके बैठ गई या बैठ गया, तो सारा कुछ पता चल जाता है। इसलिए ज़्यादा क्या नहीं करना है, हाय तोबा करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या है, कुछ भी सर्टेन नहीं है, याद रखना है। हर क्षण चीज़ें क्या है बदल रही हैं, सेकंड सेकंड में चीज़ें बदल रही हैं, यही इसका क्या है मतलब है बेसिकली, ठीक है। प्रत्युत समुत्पाद की बात करेंगे तो हम लोग क्या होता है, यहाँ पे चीज़ें बहुत ही जटिल अवस्था में, कॉम्प्लिकेटेड हैं। रिलेशंस की बात करेंगे तो वो कैसे हैं, बहुत गुथे हुए हैं, तो इसलिए क्या है कुछ भी सर्टेनिटी के साथ में नहीं कहा जा सकता।
मध्यम प्रतिपदा का मतलब क्या होता है? आपको ना तो बहुत ज़्यादा आसक्ति में भरोसा करना है, यानी कि बहुत ज़्यादा आपको किसी से लगाव होना चाहिए, और ना ही ऐसा होना चाहिए कि बिल्कुल आप क्या हो गए, साधु संन्यासी हो गए, यानी कि आपको एक्सट्रीमिज्म का त्याग यहाँ पे करना होता है, अतिवाद का त्याग करना होता है, ठीक है कि नहीं है? आप सामान्य एक डिसिप्लिन लाइफ क्या है बेसिकली गुजारिए, यानी आपको अगर खाने पीने का कुछ मन है, ठीक है, तो आप खाइए पिए आराम से, ठीक है, लेकिन कैसा, लिमिटेड। यहाँ पे याद रखना है एक्सट्रीमनेस को क्या किया गया है यहाँ पे, मनाही की गई है, ध्यान रखना है buddhism के अंदर। जब हम बात करेंगे किसके बारे में, स्यादवाद के बारे में, ठीक है कि नहीं, तो स्यादवाद क्या कहता है, स्यादवाद का पूरा सिद्धांत यह है कि यहाँ पे क्या है, जो विटर ट्रुथ की बात करेंगे, अंतिम सत्य की बात करने वाले जो लोग हैं वो सोच समझ करके कुछ बोलें, क्योंकि अंतिम सत्य कुछ भी नहीं है, ठीक है कि नहीं। अंतिम सत्य क्या है, कुछ भी नहीं है, फाइनली किसी भी चीज के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। इसलिए जो आपको क्या करना है, बहुत ज्यादा जो फॉल्स प्रोमिसेस होते हैं, दावे होते हैं, उनको करने से बचना चाहिए। बात समझ में आई? तो ये क्या है एग्जैक्टली इसका मतलब है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। ये jainism में सिद्धांत है बेसिकली। बात समझ में आई? तो आज के थे ये दस क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट सवाल थे, बहुत ही शानदार क्वेश्चंस थे। फिर से जाकर के देख लीजिएगा। फिलोसफी के जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमेशा ही क्या होते हैं, इंटरेस्टिंग होते हैं और मेरा पसंदीदा विषय है, तो ऑब्वियसली बात है उसमें मैं चाहता हूँ कि आपको और बहुत सारी चीज़ें बताऊँ, बट क्योंकि एग्जाम को भी देखना है, समय को भी देखना है बेसिकली, तो थोड़ा देख लीजिएगा फिर से इसको, जहाँ पे कोई चीज़ क्लियर नहीं हुई होगी comment करके पूछ लीजिएगा। जो भी सवाल पूछें comment करके जवाब देंगे। दस में से कितने क्वेश्चंस हुए सही वो भी ज़रूर बताएंगे आप। अपना और अपनों का ध्यान रखेंगे। जय हिंद।